हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRCTC के बारे में। IRCTC का Q4 result आज आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। कुछ बहुत ही बड़ा सिनेरियो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक एक चीज़ों पर हम डिस्कशन करने वाले हैं कि आखिर इनकम क्या रही है, एक्सपेंसेस क्या रहे हैं, चीज़ें क्या यहाँ पे देखने को मिली हैं, और साथ ही एक बड़े डिविडेंड का अनाउंसमेंट भी हुआ है। तो वो डिविडेंड कितना है, किन लोगों को मिलेगा, एक्स डेट, ये सारी चीज़ों पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। वीडियो को अगर आप पूरा देखोगे एक एक चीज़ें समझ में आ जाएगी। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैंने LIC के Q4 result के बारे में वीडियो अपलोड की है, उससे पहले ट्राइडेंट के बारे में, और दोनों में ही कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जो कि बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड नज़र आ रही थी। तो आप वो भी जाके देख सकते हो, आपको वहां से भी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। IRCTC का आज का अगर हम यहाँ पे सिनेरियो देखें तो करीबन 6.67% का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला और 696 पर आपको शेयर जो क्लोजिंग है वो देते हुए नजर आया है। यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो काफ़ी दिनों बाद IRCTC में एक अच्छी खासी मूवमेंट देखने को मिली है जो कि काफ़ी टाइम से आपको देखने को नहीं मिल रही थी। छह की ओपनिंग हुई थी, 713 तक इसने हाई भी बनाया है आज के दिन का, जो कि स्टार्टिंग ऑफ द मॉर्निंग में ही देखने को मिल गया था, और छह का लो भी था। तो अपने हायर साइड के आसपास ही आपको क्लोजिंग देते हुए नजर आया है। ये सबसे अच्छी बात निकल के आई है। और बेसिकली आज अगर आप देखोगे तो जिनमें भी Q4 result निकल के आ रहे थे, यानी कि ट्राइडेंट में तो पाँच परसेंट का अपर सर्किट लग गया, LIC में भी करीबन दो परसेंट के आसपास का मूवमेंट देखने को मिल गया, और यहाँ पे करीबन सात परसेंट के आसपास का मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो ये आप देख पा रहे होगे कि जिन भी कंपनीज का Q4 result का अनाउंसमेंट आज था उनमें आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला है। अब मैं आपको सबसे पहले लेकर चलता हूं कि आखिर कंपनी का जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है वो कितना इंक्रीज हुआ है या फिर डिक्रीज हुआ है। यहाँ पे आप तीन चीजें देख पा रहे होगे कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2022 यानी कि जो इस क्वार्टर का रिजल्ट है, उससे पहले अगर आप देखोगे तो दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट था, और उससे पहले अगर आप यहाँ पे देखो तो मार्च क्वार्टर 2021 का रिजल्ट है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन इस क्वार्टर में जो देखने को मिला है 69,096 का फिगर है। दिसंबर में अगर आप देखोगे तो 54,021 का फिगर है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, जो कि पिछले दो जो कंपनीज के डिस्कशन हुई है उसमें देखने को नहीं मिली थी। और वहीं अगर आप देखो तो सेम क्वार्टर लास्ट ईयर 33,878, करीबन दुगने से भी ज़्यादा आपको यहाँ पर रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन हुआ है। तो आप देख पा रहे होंगे जब कोविड सिनेरियो हुआ था उसके बाद की रिकवरी इसमें कितनी ज़्यादा शानदार है। साथ ही अगर आप यहाँ पर देखो जो टोटल इनकम निकल के आ रही है वो इकहत्तर हज़ार छः सौ उनहत्तर है, यानी कि seventy one thousand six seventy nine है।
दिसंबर क्वार्टर का आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है 55,651 और यहाँ पे अगर आप देखोगे 35,825 जो कि आपको सेम क्वार्टर लास्ट ईयर का देखने को मिल रहा है, यानी कि इनकम तो सीधा सीधा डबल होते हुए नजर आ रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी शानदार आपको यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिल रही है इनकम के अंदर। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो एक्सपेंसेस में बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, cost of material consumed, purchase of stock in trade, expenses of catering services, expenses of tourism, तो बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं। अब यहाँ पे जब इनकम बढ़ती है तो डेफिनेटली एक्सपेंसेस भी बढ़ ही जाते हैं। वही सेम सिनेरियो आपको यहाँ पे देखने को मिला है, 42,958 के आसपास का फिगर इस क्वार्टर में देखने को मिल रहा है। दिसंबर क्वार्टर में 27,496 का था, 21,617 का figure same quarter last year, यानी कि एक्सपेंसेस भी डबल होते हुए नजर आ गए हैं, जिससे क्या होता है कि जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो डिक्रीज हो जाती है। यानी कि जब इनकम बढ़ी तो हमें लगता है कि प्रॉफिट भी बढ़ेगा, लेकिन साथ के साथ जब एक्सपेंसेस भी बढ़ जाते हैं तो जब इनकम माइनस एक्सपेंसेस करते हैं तो सेम टाइप का ही रेशियो निकल के आ जाता है। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि टोटल एक्सपेंसेस जो है कंपनी के वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डबल होते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बहुत ही ज़्यादा ग्रो हुए हैं। अब अगर आप देखोगे profit and loss before exceptional item, तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो 28,720 इस क्वार्टर का फिगर, 28,154 लास्ट क्वार्टर का result 14,207 same quarter last year. Profit before exceptional item double हुआ है सीधा सीधा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। लेकिन अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखोगे तो बहुत बड़ी ग्रोथ तो नहीं है, लेकिन ग्रोथ है, ये आप देख पा रहे होगे। लेकिन profit and loss before tax, tax देने से पहले करीबन करीबन बराबर ही देखने को मिल रहा है, 28,320 और 28,154 जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, क्योंकि यहाँ पे आपको चार सौ रुपये के एक्सेप्शनल आइटम का एडजस्टमेंट देखने को मिल रहा है। 13,920 सेम क्वार्टर लास्ट ईयर में देखने को मिल रहा है, तो definitely year on year basis पे ट्रिमेंडस ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ये तो हो गया, आप मैंने आपको बताया कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स क्या है, आ, यानी कि वो देख लेते हैं। तो profit and loss after tax from continuing operation आप यहाँ पे देख ही पा रहे होगे कि 21,378 जो कि पिछले क्वार्टर में थी 20,880 और जो कि सेम क्वार्टर लास्ट ईयर में थी 10,378। तो definitely year on year basis पे प्रॉफिट आपको डबल होते हुए नजर आया है, जो कि मैं आपको बार-बार बोल भी रहा था कि जो कोविड का सिनेरियो है उसने पूरी तरीके से इम्पैक्ट किया था आईआरसीटीसी को, कंपनी में कोई भी दिक्कत नहीं है और यही सेम सिनेरियो आपको देखने को मिला। मैंने आपको बोला भी था कि जैसे ही सिनेरियो नॉर्मल हो जाएगा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी एक ट्रिमेंडस ग्रोथ आईआरसीटीसी के अंदर अंदर। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अर्निंग पर शेयर के बारे में बात करें 2.67 इस क्वार्टर में, 2.61 लास्ट क्वार्टर में, 1.30 सेम क्वार्टर लास्ट ईयर। तो डेफिनेटली ट्रिमेंडस ग्रोथ आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब मैं जल्दी से आपको बता देता हूं कि कंपनी ने आखिर कॉर्पोरेट एक्शन दिया है तो वो क्या दिया है। यहाँ पे अगर आप देख पाओगे तो कंपनी आपको डिविडेंड देते हुए नजर आ रही है, यानी कि आईआरसीटीसी ने आपको एक डिविडेंड अनाउंस कर दिया है करीबन डेढ़ रुपए पर शेयर का, यानी कि जितने भी शेयर हैं उसमें डेढ़ रुपए का मल्टीप्लाई कर लीजिए और वो आपके बैंक अकाउंट में सीधा ट्रांसफर करेगी कंपनी। तो डेढ़ रुपए का डिविडेंड आपको यहाँ पे कंपनी देते हुए नजर आ रही है। डेफिनेटली एक अच्छा खासा डिविडेंड कंपनी की तरफ से दिया गया है। तो ये तो बात हो गई ओवरऑल, मैंने रिजल्ट बताया, डिविडेंड बता दिया। जल्दी से मैं आपको इनका बाइफर्केशन भी दे देता हूं कि आखिर किस बिजनेस से कितना ज़्यादा यहाँ पे सिनेरियो देखने को मिला है। टोटल रेवेन्यू तो आप देख ही पा रहे थे, लेकिन इसमें catering, rail Neer, internet ticketing, tourism, state Tirtha, ये आपको बाइफर्केशन देखने को मिल रहे हैं। पॉज करके आप देख सकते हो। साथ ही सेगमेंट के रिजल्ट्स में आप देख पाओगे कि कहाँ कहाँ प्रॉफिट है, कहाँ कहाँ लॉस है, जिसमें आपको catering, rail Neer, internet ticketing, tourism और स्टेट तीर्थ देखने को मिल जाएंगे। तो ये कुछ रही कहानी आईआरसीटीसी के Q4 के बारे में। आपको नंबर्स कैसे लगे जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।